प्रतिदिन प्रभु यीशु आपसे प्रेम करता है और अपने वचन से बातें करता है, अपने प्रभु प्रेम को प्रकट करने के लिए चाहता है। आज भी प्रभु यीशु अपने वचन के द्वारा बात करने के लिए चाहता है। भजन संहिता 37 अध्याय की 19 वचन को पढ़ेंगे तो, विपत्ति के समय उनकी आशा न टूटेगी और न वे लज्जित होंगे और अकाल के दिनों में वे तृप्त होंगे। विपत्ति के समय में आपको प्रभु कभी नहीं छोड़ेगा, लज्जित नहीं होंगे। और अकाल के समय में परमेश्वर तृप्त करेंगे। सारे लोग यदि भूखे भी रहेंगे, प्रभु आपको तृप्त रखेंगे। आगे एलिय्याह के समय में देखिए, पूरे देश में 3.5 साल तक अकाल है, पानी नहीं है, लेकिन एक विधवा के घर में उनकी रोटी आटा की कमी नहीं और तेल की कमी नहीं हुई है। अकाल का समय में तृप्त रहे हैं। चारों तरफ में कैसे भी रहने से भी आप परमेश्वर को विश्वास करने वाले कभी लज्जित नहीं होंगे। अकाल में वे तृप्त रहेंगे। कैसे, कौन ऐसे तृप्त रहेंगे? आगे के वचन में देखिएगा, मन की खराई में, शुद्धता में जो रहेंगे, इसका मतलब ब्लेमलेस लाइफ, इसका मतलब ये है वे जीवन में निर्दोष रहेंगे। यदि आप काम करेंगे उस वक्त में लोग कहेंगे ये घूस नहीं लेते हैं, ये भ्रष्टाचार नहीं करते हैं, ये झूठ नहीं बोलते हैं, ये अन्याय नहीं करते हैं। ऐसे आपके प्रति लोग गवाही बोलना चाहिए। इस वक्त ईमानदारी के साथ रहने वाले ऐसे लोगों को प्रभु आशीष देता है। आपके चारों तरफ में रहने वाले आपकी ओर कहना है, ये व्यक्ति ईमानदारी में भ्रष्टाचार नहीं करता है, सही ढंग से चलता है। ऐसे लोगों को परमेश्वर आशीष देता है। क्या आज अपने आप को अर्पण करेंगे? हे प्रभु, मैं अर्पण करता हूँ, ईमानदारी और खरे मन के साथ रहें। इसका मतलब तू मुझे लज्जित नहीं होने देता है, अकाल के समय में तू मुझे तृप्त करता है। प्रभु यीशु मसीह के नाम में आमीन, आमीन।